तो इसलिए ट्राइकोडर्मा का एप्लिकेशन करने की वज़े से आपके जो रूट सिस्टम है वो बहुत ही अच्छी ग्रोध करते रहेंगे लेकिन फ्रेंज मैंने वो वीडियो में आपको बताया था कि ट्राइकोडर्मा खुद एक फंगस है यानि कि एक बेनिफिशल फंगस है जो आपके प्लांट को खराब फंगस से बचाता है लेकिन जब आप केमिकल फंगी साइड का स्प्रे करते हो खास करके सिस्टेमिकल फंगी साइड यानि कि जो भी केमिकल फंगी साइड अगर आप पर्चेस करते हो तो बाद में उसके पैकेट के उपर लिखा हुआ होता है कॉन्टेक फंगी साइड या तो सिस्टेमिक फंग उसके अंदर जाएगा, बाद में साथ में ब्रांचे, स्टेम वगरे में जाएगा और साथ में अल्टिमेटली आपके रूट सिस्टम तक वो पौच जाएगा, तो यह जो केमिकल फंगी साइड है, यह प्लांट के अंदर से फंगस को खतम कर देता है, वो यह नहीं देखता कि आपके प्लांट के अंदर बेनिफिशल फंगस है या तो खराब फंगस है, कोई भी तरह का फंगस होगा उसको वो मार देगा, तो यहाँ पे ट्राइकोडर्मा का असर खतम हो जाएगा, तो इसलिए उसका solution किया है, यानि कि आपको अपने प्लांट के अंदर organically ट्राइकोडर्मा का application भी करना है, साथ में आपको अपने प्लांट के leaves के उपर और branches के उपर प्लांट को फंगस से भी बचाना है, क्योंकि summer season में भी fungus आपके प्लांट के उपर लग सकता है, जो recently मेरी एक वीडियो आई थी fungus से related, तो वो वीडियो का link मैं description box में दे दूँगा, तो वहाँ पे जाके वो fungus से related वीडियो आप देख सकते हूं, तो जैसे ही season change होती है, तो आपके प्लांट के उपर fungus भी लगना start हो जाते हैं, तो उसके लिए friends हम organic treatment कर सकते हैं, यानिकी friends अगर आप organically अपने plant को fungicide spray करोगे, तो बात में आपके जो plant है वो हमेशा safe रहेंगे, और साथ में आपके जो plant के अंदर जो प्राइकोडर्मा के application आपने किया है, वो भी बरकरार रहेगा, उसका जो असर है वो भी maintain रहेगा, तो उसके लिए friends दो उपाई है, सबसे पहला उपाई है, वो है homemade, homemade में friends आप baking soda का spray कर सकते हो, baking soda one of the best homemade fungicide है, और जिसका असर आपके roses के ऊपर हो सकता है, लेकिन friends अगर आप baking soda apply करते हो, baking soda का spray करते हो आप, तो एक दिक्कत आपको यह आ जाएगी कि baking soda fungus के ऊपर काम नहीं करता, वो fungus को रोकने का काम करता है, यह basically baking soda का काम होता है, लेकिन अगर आपके plant के ऊपर already fungus लग चुका है, तो बाद में अगर आप baking soda का spray करोगे, तो आपको उसमें result नहीं मिलेगा, तो अगर आपका plant healthy है, कुछ यह इसाब से plant की किसी भी टाइप का fungus अगरे नहीं लगा है, तो बाद में आप baking soda का spray करोगे, तो बाद में आपका जो plant है, आगर जो भी fungus अगर आपके plant के ऊपर लगने वाला होता है, वो नहीं लगेगा, तो baking soda friends हमें शाम के वक्त spray करना है, दो ग्राम लेना है, एक लीटर पानी में mix कर लीजिए और आप अपने plant के leaves के ऊपर, branches के ऊपर अच्छी तरह इसका spray कर लीजिए, baking powder नहीं लेना है, baking soda लेना है, baking powder असर नहीं करेगा, baking soda असर करेगा, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए, तो हफते में एक बार baking soda का आप spray कर सकते हो, दूसरा जो homemade इलाज है, वो है दूद का spray करना, दूद का spray के related friends मैंने बात मेरी last वीडियो में भी बताई थी, तो दूद एक ऐसा material है friends, जिसकी वज़े से आपके जो plant के उपर जो fungus जो बढ़ते हैं, उसको रोकने में वो help करता है, तो अगर आप दूद का spray weekly weekly basis पे करते रहोगे, तो आपके जो plant के उपर fungus ज्यादा develop नहीं होगे, तो दूद का spray भी कर सकते हो, baking soda का भी spray कर सकते हो, दोनों को साथ में mix करके spray नहीं करना है, अलग-अलग करिए, दो दिन, तीन दिन का gap रखिए, और आपका जो plant है, वो fungus से safe रहेगा, अब जो दूद का spray अगर आप करते हो, तो आपको एक लीटर दूद लेना है, एक लीटर दूद को आप 4-5 लीटर या तो 6 लीटर तक पानी में आप इसको dilute करके आप अपने roses के उपर spray कर सकते हो, उससे आपके plant को बिल्कुल भी नुकसान नहीं होगा, और उल्टा दूद आपके plant को calcium प्रोवाइड करेगा, तो दूद का spray आप कर सकते हो, तो ये जो दो homemade इलाज है, जो मैंना आपको बता है, जो आपके roses पे fungus को उसको बचा सकेगा ये घर्मियों की season में, लेकिन friends बहुत बार ऐसा हो जाता है, जैसे कि हमने ये सुबह के वक्त मैंने अपने roses के उपर पानी का spray किया है, तो बहुत बार ऐसा हो जाता है, कि हमारे roses के उपर fungus लग जाते हैं, अगर हम homemade चीज़े भी use करते हैं, तो उसक बाइफ रह सके, और वो product है friends, bio organic fungicide, bio organic fungicide यानि कि एक ऐसा fungicide जो आपके प्लांट के उपर के जो beneficial fungus है, उसको तो वो बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुचाएगा, अगर आप उसको soil के अंदर भी डालोगे, तो भी वो beneficial fungus को नुकसान नहीं पहुचाएगा, और जितने भी जो खराब fungus वो आपके प्लांट के उपर डेवलप हो रहे है, उसको वो आराम से भगा देगा, basically role होता है friends, bio organic fungicide का, अब bio organic fungicide का product friends, अगर आपके market में easily नहीं मिल रहा हो, तो बाद में आप online ले सकते हो, उसका link मैंने description box में दिया है, तो मैं जो bio organic fungicide use करता हूँ, व beneficial fungus होते हैं, अगर आप इसके ingredients थोड़े से आप ध्यान से पढ़ोगे, तो इसके अंदर trichoderma already available है, लेकिन trichoderma के अलावा उसके अंदर दूसरे भी बहुत सारे ऐसे fungus होते हैं, जो हमारे plant को बचा सकते हैं, खराब fungus से, तो ये जो organic fungicide होता है friends, ये organic fungicide आपके जो plant के अं समाल करते हो, soil के अंदर और अगर आप trichoderma का spray भी करते हो, तो ये जो product है, ये beneficial fungus को कभी भी नुकसान नहीं पहुचाएगा और आपका plant हमेशा safe रहेगा खराब fungus से, अब ये जो bio organic product है, ये 2-3 ml ले सकते हो friends, 1 liter थंडे पानी में, हमें fridge का जो थंडा पानी होता है, उसके friends इसको लेना है, और हमें शाम के वक्त इसका spray करना है, यानि कि 6-7 बजे के बाद जब आपके या temperature 35 degree से नीचे चला जाता है, तो ये चीज अब थोड़ा सा ध्यान से समझ ये, ये जो फंगी साइड है, ये बेसिकली high temperatures में काम नहीं करता, तो अगर आप इसको high temperatures में use होगे, तो ये waste of money है, तो इसका use करने का एक सही तरीका है, तो सही तरीका ये है, कि सबसे पहले आपको ठंडा पानी लेना है, फ्रिज का, और ठंडे पानी में friends, आप इसको 3 ml जितना mix कर सकते हो, और बाद में friends, आप शाम के वक्त, यानि कि 6 बजे के बाद जब आपके या आपको ठंडा पानी plus रात का वक्त सजेस करता हूँ, अगर आपने early morning spray किया, तो early morning में ये जो fungus होता है, ये fungus को काम करने का time कम मिल जाता है, क्योंकि जैसे ही आप early morning में spray करोगे, तो पूरे दिन में धूप निकलना start हो जाएगी, temperature बढ़ना start हो जाता है, तो जो fungus होता है, जो काम करना होता है, यानि कि leaves के उपर से, branches के उपर से, जो भी खराब fungus वगेरों भगाना होता है, वो नहीं कर पाएगा, और ultimately आपको result नहीं मिलेगा, तो इसलिए ये fungi side का application हमेशा रात के वक्त करिए, पूरे रात में ये आराम से जो भी damage, जो भी आपके plant के उपर दिन में एक बार आप ये bio organic fungicide जरूर आप अपने प्लान्ट के उपर चरीए, अगर आप सिर्फ bio organic fungicide spray करना चाहते हो, तो हफते में एक बार आप बार आप बायो organic fungicide का spray कर सकते हो, लिकिन अगर आप homemade fungicide भी 20%. नहीं करना है. हमें उसको अलग से ही प्रप्रेय करना है. किसी और चीज के साथ मिक्स करके उसको प्रप्रेय नहीं करना है. एक दूसरी चीज जो आपके माइड में चल रही होगी वह है क्या हम chemical insecticide spray कर सकते हैं तो chemical insecticide spray कर सकते हैं कोई problem नहीं है लेकिन chemical insecticide के साथ आप ये bio organic fungicide mix नहीं कर सकते हैं तो जब भी आप chemical insecticide spray करते हो उसके लगबग 3-4 दिन बाद आप ये bio organic fungicide spray कर सकते हो तो ये कुछ ऐसी बाते हैं bio organic fungicide से related तो अगर आपको किसी भी टाइप का confusion हुआ ये topic से related तो आप मुझे comment box में पूछ सकते हो, मैं आपको reply दूँगा till then के लिए, thank you friends